या आपको पता है कि दुनिया का सबसे बड़ा परिवार भारत में है और इस मशीन को जा आप इस स्क्रीन पर देख रहे हो इस मशीन से आप अल्लिमिटेर पीटेम के श्कमा सकते हो और जो साफ होता है ना उसके बारे में एक ऐसा फैक्ट बता हुआ जो कि आप सूच भी नह सुना जाती है उन क्रिम्नल के पार्सी के फ़ांसी कि 15 दिन ही उनके परिवार वालों को टर्टीस कर जाता है ताकि उसके परिवार वाले आखिरि बार उसे मिल सके और वैसे मुझे तो यह लगता है कि हमारे इंडिया जैसा देयालो देश शायद कोई नहीं है क्योंकि दूसरे देशों में छोटी सी गलती पे ही लोगों के सिर तक काट दिये जाता है या फिर बंदुख से भी उड़ा दिये जाता है और बस हमारा इंडिया ही एक एसा देश है जिसमें हाइस्ट लेविल के सचा केवर और केवर फांसी है अब बाता भी बाता हो मैं मै एक चुइंगम को लेनी है उसको चबाना शूरू कर देना है इससे आपके आँखों में आजवाना तुरंत बंद हो जाएंगे यकीन नहीं होता है तो ट्राय करकर जरू देख लेना बड़ी ही कमाल की चीज है है ना Fakt No.8 किसी भी पानी की बोल पर जो एकस्पारीडेट लिए तो इसका मतलब यहन कि यह उस पानी की एकस्पेरीडेट है बलकि जो बोल जिसमें पानी स्टोर किया हुए है उस बोल के प्लास्टिक एकस्पारीडेट होती है और यह बहुत इंपोर्टन नॉनिज थी आपके वोगती है जिससे हमें नींद आने लगती है तबी तो जो ड्राइवर लोग होते हैं वो रात को खाना कम खाता है या फिर ना के बराबर खाता है ताकि वो पूरी रात बिना नीन के अपने ड्राइविंग जारी कर सके हैं हलांकि दूसरे लोग भी अपने काम में इस टेक्निक को काम में लेता है फेक्ट नमर फाइफ उट जो कि रिग्वित्तान का जहाज भी माना जाता है वो बिना पानी पिये एप्रॉक्स वन हफ़ते तक जिंदा रहता है और इस काम के एनिमल की सबसे खराब बात यह है कि यह प्राणी बाकी सबी प्राणियों से सबसे ज़़ा फारता है फेक्ट नमर फूर मलेशया और थाइलेंड में वहां के बंदरों को एक अलग से ट्रेनिंग दी जाती है और इस ट्रेनिंग में बंदरों को नारेल के पेड़ों पर चड़ने और नारेल को तोड़कर लाने के स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है अब मुझे यह तो नहीं पता कि उनके दिमाग में से आईडेस आते हैं कास है फैक्ट नमर त्री, यह जो मशीन आप इसके बत देख रहे हो, इस मशीन का नाम बोतल क्रेशर है और इस मशीन का काम काफी अद्बूत है इस मशीन में बस आपको एक प्लास्टिक वाली पानी की बोतल डालनी होती है जिसके बतले में आपको एक बोतल में पांच रुपे बेटे में मिलेगा और यह बिल्कुल रियल है यह मशीन अभी तक पूर्णे, मुंबई, एमदाबाद, बेंगलोरों में लगाई गई है और इस मशीन का उदेश साफ सफाई है अब जो पियम मोदी जी का फैन है वो इस फैक को जरत ध्यान से सुनिये 2010 में जब मोदी जी गुजरात के मुख्यमंती थे तब United Nations जो के Intergovernmental Organization है उस organization ने 2010 में गुजरात को दुनिया का दूसरा सबसे बहतरीन राज जी गोशित कर दिया अब आप खोदी देखो कि मोदी जी अपने काम में कितना पॉफेक्ट है आपने अभी तक कितना बड़ा परिवार देगा शायद नहीं देखा होगा यह हैं दुनिया का सबसे बड़ा परिवार कितना हैरान कर देना वाला फैक्ट है यह इस परिवार में एक आदमे की 39 वाइफस है और उन सभी वाइफस के सभी के मिला के 94 बच्चे है सभी को मिला कि कुल 133 लोगों का परिवार है मतलब इस आदमे को क्या वर्ल्ड डिकोर बनाना था यह आदमे भी घजब है यार अब तो मैं तो इस सोच में डूबा जा रहा हूँ कि यार इनका एक दिनका खर्चा कितने होगा तो यह थे सबसे यूनिक फैक्ट्स अगर आपको ऐसे ही और फैक्ट्स और नॉलेजबल वीडियो चाहते हो तो आपको क्या करना है शायद आपको बताओगा नहीं पता तो मैं बता देता हूँ इस वीडियो को करना है सबसे पहले लाइक उसके बाद में सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके औल का उप्शन जरूर सिलेट करना उब्मिन है आप यह जरूर करोगे सब्सक्राइब नाओ तो नेक्स वीडियो 10 थैंक्स वर वाचिंग वीमित अगैं